साब पे भारत में जल्द officially होगा launch मिली permission नई दिल्ली Facebook की ownership वाले instant messaging platform WhatsApp पर जल्द ही users को payment का option भी मिलने वाला है Company को अब National Payments Corporation of India, NPCI की ओर से इसका Pilot United Payment Interface, UPI, Service Expand करने की permission दे दी गई है Unique Identity Database आधार और UPI के आर्किटेक्ट नंदन नीले कनी का कहना है कि अब WhatsApp अपने एक करोर से ज्यादा users के लिए payment service ला सकता है नीले कनी ने शुक्रवार को IIT Industry Conclave में इस बारे में जानकारी दी WhatsApp के payment feature WhatsApp Pay को NPCI की ओर से डेवलप किये गए UPI पर काम करने के लिए डिजाइन किया गया है इसकी मदद से users messaging app पर ही अपने bank accounts से business transactions और पैसो का lane देन कर सकेंगे WhatsApp की ओर से करीब 10 लाख users के लिए इसे पाइलिट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू किया गया था और इसे 2018 में प्रोजेक्ट के लिए license दिया गया था 10 लाख से 1 करोड तक बड़ी limit Media Reports के मताबिक शुक्रवार को NPCI ने WhatsApp के लिए यह limit 10 लाख से बढ़ा कर 1 करोड यूजर्स तक कर दी है Report में RBI के अनाम source के हवाले से यह बात कही गई है हाला कि NPCI और WhatsApp दोनों की ओर से इस पर कोई comment नहीं किया गया है फिलहाल messaging gap पिछले एक साल से यूजर्स के साथ अपनी payment service की टेस्टिंग कर रही है जो कि अब अपने अंतिम चरण में है साल के अंत तक launch की उम्मीद बता देख भारत में WhatsApp इस्तिमाल करने वालों की संख्या करीब 40 करोड है कमपनी के global hate will Cathcott ने कहा कि कमपनी चाहती है कि उसके platform से पैसे भीजना message भीजने जितना ही आसान हो Cathcott ने कहा था कि करीब 30 करोड से ज्यादा users और खासतोर पर छोटे और मध्यम व्यवसायों SMBS के लिए WhatsApp की peer-to-peer UPI based pay service इस साल के अंत तक भारत में पेश कर दी जाएगी